गुड आफ्टर नूम बच्चों, मैं संतोष्ट वास्तो सुपर सेक्ष्टी से आपको कुछ ऐसे वर्स बताने के लिए यहां पे हूँ, ऐसे वर्स जो आप बहुत बार देखते हैं, बहुत बार देखते हैं, लेए आप उन्हें समस्ते नहीं, वास्तों में आप उनके बार या मैं अगर आपसे कहूं कि लगेस और बैगेस में क्या फर्क होता है अगर मैं आपसे कहूं कि गैसोलीन और पेट्रोल में क्या फर्क होता है या अगर मैं आपसे कहूं कि अपार्टमेंट और फ्लैट में क्या फर्क होता है तो आप में से बहुत सारे बच्चे हैं जो बच आप इनके बारे में नहीं बता सकते हैं कि एक apartment और flat में क्या फर्क होता है एक rubber और eraser में क्या फर्क होता है तो मैं आपके ऐसी कई सारी चीज़ों का कई सारी शब्दों का करीब 20 शब्दों का 20 words मैं आपके लिए solution लिकर आया हूँ आज के बाद आप कभी नहीं भूलेंगे कि rubber और eraser में क्या फर्क होता है आप जानेंगे कहाँ eraser क्या होता है और rubber क्या होता है ठीक है तो तयार हैं बच्चों आप ऐसे words जानने के लिए जो अब तक हमेशा आपको confused करते रहे लेकिन विस्वाश करें आज के बाद आपको confused नहीं करेंगे क्यों नहीं करेंगे इसका भी जवाब अभी आपको मिल जाएगा कि वास्तों में इनमें difference है क्या ठीक है सारे बच्चे देखें कि वास्तों में इनमें difference क्या है बच्चों बस आप 30 seconds वेट करें बच्चों और देखें एक एक शब्द को कैसे मैं आपको आपके सामने लिकर आता हूँ बस एक मिनिट बच्चों यह आपके सामने देख रहे होंगे बच्चों एक शीट आगई आपके सामने एक श्लाइड आगई और इन श्लाइट्स के द्वारा आप हर एक शब्द को जानेंगे, आप देख रहे हैंगे, आपके सामने लिखा है, 20 अमेजिंग वर्स वी मस्ट नो, यहीं 20 ऐसे वो शब्द जो हमें जरूर ही जानना चाहिए, तो आते ही देखते हैं कि सबसे पहले हम कौन से वर्स को आपक के सामने तो US English में अमेरिकन English और British English मतलब जो अंग्रेजी जो English हम लोग पड़ते हैं, और यह आपकी सामने हैं दो वर्स, गार्बेज और रबिश, अब आप समझ गया होंगे बच्चों, कि अगर गार्बेज और रबिश में आपको फर्क करना है, तो क्या करना पढ़ेग आपको समझ में आ रहा है न, कि जो गार्बेज होता है, वो एक American English का वर्ड है, और जो रबिश होता है, वो एक British English का वर्ड है, समझ में आ गया, सभी बच्चों को गार्बेज और रबिश में क्या फर्क है, गार्बेज आपका American English का वर्ड है, और जो रबिश है, वो आपक English का वर्ड है, दोनों मींस एक ही होता है, कूडा करकट, यह होता है न, कूडा करकट दोनों मेंस, चाहे गारबेज हो, चाहे रबिश हो, मैंने इसका यूज भी दिया है, जैसे आप इसको यूज कर सकते हैं, चाहे आप गारबेज या दोनों से ही है, बस आप जाने गारबेज अमेरिकन अंगलिस का वर्ड है, और रबिश जो है वो बिड़िस अंगलिश का वर्ड है, अब आपके मन में आ रहा होगा, सर्फ दूसरा वर्ड क्या है, वो दूसरा वर्ड आपके सामने है, यह वर्ड जो बैगेज और लगेज, दोनों मेंस क्या होता है, सामान होता है, दोनों मेंस क्या होता है, सामान होता है, बैगेज मेंस भी और लगेज मेंस भी, अब तो आप समझ गए होंगे नो, कि बैगेज जो है, वो अमेरिकन इंगलिस का वर्ड है, और जो लगेज है वो आपका ब् I don't touch any attended luggage in any public place, किसी public place पर आप इने न छोवें आप क्योंकि खतरना अखुर शुकता है, यही न, यानि, बैगिस कोई कहे, तो कौन सा वर्ड है, American English का है, लगिस कोई कहे, तो कौन सा वर्ड है, वो, British English का है, याद हो चाहेगा बच्चों अब आपको, अब आपको याद कि गार्बेस और रबिस में क्या फर्क है, और बैगिस और लगिस में क्या फर्क है, लेकिन हमारी यात्रा यहीं पर नहीं खतम होगी, आगे भी आपके है, देखें, इरेजर और रबर, क्या है बच्चों, इरेजर और रबर, इरेजर कौन सा शब्द हो जाएगा, American English का, औ रबर कौन सा वर्ड हो जाएगा, बिडस अंगलिश का, और यह आपके सामने रहा, इरेजर है यहां रबर भी कह सकते हैं, यह रबर भी कह सकते हैं, और इरेजर भी कह सकते हैं, लेगिन फर्क भी अब आप बता सकते हैं, कि इरेजर जो है, वो American English का वर्ड है, और जो रबर यह रबर हो जाएगा बच्चों, यानि आप उसे इरेजर या रबर से मिटा सकते हैं, तो याद हो जाएगा बच्चों को आप, कि इरेजर और रबर में क्या फर्क होता है, इरेजर अमेरिकन इंगलिश का वर्ड है, और रबर जो है वो बिडस इंगलिश का वर्ड है, U.S. English यानि American English का word है और holiday क्या है? British English का word है. याद हो जाएगा सभी बच्चों को, vacation क्या होता है? American English में यूज किया जाता है और holiday क्या होता है? British English में यूज किया जाता है. Use भी मैंने दिया है आपको सामनी. We want to go to Europe on vacation or on holiday हो जाएगा. दोनों समझ में आ गया होगा? vacation, American English, holiday, biggest English. ठीक. अगला आप बड़ देखते हैं हमारी सामनी कौन सा है? ये देखें. Fall आ गया. बहुत सारे बच्चे जानते हैं, fall means गिरना होता है. लेकिन noun के रोप में fall means पतज़ड भी होता है. क्या होता है बच्चों? fall means पतज़ड भी होता है. तो autumn means भी तो पतज़ड होता है. हम लोग तो autumn ही जानते हैं. फिर fall क्या है? तो अब आपके सामनी देख रहे होंगे आप. American English में अगर आपको पतज़ड का प्रियोग करना है, तो आप fall यूज करिए. और अगर autumn यूज करना है, जाएगा आज के बाद. fall means भी पतज़ड होता है. autumn means भी पतज़ड होता है. बट fall क्या है? American English है. और autumn क्या है? British English है आपका. और इनका यूज भी मैंने आपको दिया है. We planned our trip in the fall. या in the autumn when there were fewer tourists. तो आज के बाद याद रहेगा कि fall पतज़ड के रूप में American English है और autumn पतज़ड के रूप में British English है आपका. Next word आपके सामने देखे कितना important है. कभी हमने नहीं जाना होगा. यहाँ इन दोनों में क्या फ़र्क होता है? Line भी वही चीज होती है. Q भी वही चीज होती है. लेकिन आज के बाद नहीं हम ऐसा करेंगे. आज के बाद हमें याद रहेगा कि अगर हम line का प्रियोग करते हैं तो यह एक US English. यानि American English में यूज होता है और अगर हम Q का प्रियोग करते हैं तो यह British English में यूज है. अब हम दोनों कहेंगे तो हमको पता रहेगा हम किसे कहेंगे line में खड़े हो जाओ तो हम जानेंगे line अमेरिकन इंगलिश है. अगर हम कहेंगे Q में खड़े हो जाओ तो हम जानेंगे हम British English यूज कर रहे हैं और हम इनका use भी मैंने आपको दिया है. You can find there a long line सारी confusion आपके खतम हो रहेंगे eraser और rubber का confusion आपको garbage और rubbish का confusion आपको baggage और luggage का confusion आपको fall और autumn का confusion आपको line और cue का confusion लेकिन ये आपके सामने और भी words है apartment और flat है नौ? अकसर आप सुनते होंगे वो फला apartment में रहते हैं या वो इस flat में रहते हैं तो ये apartment flat अब आप जा की समझ सकते हैं कि apartment क्या होता है? American English का word होता है और flat क्या होता है? British English का word होता है कितना easy बचो, कितना easy है कि अब आप बता सकते हैं कि apartment हम किसमें यूज करते हैं? American English में और flat किसमें यूज करते हैं? British English में यूज भी मैंने आपको दिया है, they have a four bedroom apartment या they have a four bedroom flat in Lucknow, समझाएंगे आप, apartment कौनसा वर्ड है, American, flat कौनसा वर्ड है, British, बिल्कुल clear होता जा रहा होगा बच्चों आपको, ये सामने आप apartment भी मैंने दे दिया है, इश्वर करे कभी, ऐसे रहें आप, next word हमारे सामने बच्चो cookie और biscuit, दोनों एक ही चीज़े होते है, cookie भी वही होता है, और biscuit भी वही होता है, लेगिन फर्क है, अब तो समझ जाएंगे आप, cookies हम किसमें कहते हैं, American English में, और biscuit किसमें कहते हैं, British English में हम कहते हैं, और इनका use भी मैंने आपको दिया है, we served the guest with tea and some cookies are biscuits, यानि, cookies अगर use करते हैं, और biscuit use करते हैं, तो British English use करते हैं, आसके बाद दोनों यूज करिएगा, लेकिन आप जानिएगा कि दोनों का फर्क क्या है, जानेंगे ने बच्चों, याद रहेगा सभी बच्चों को, बिल्कुल, next word हमारे सामने है, gasoline और petrol, समझ जाएंगे, American English में यूज करना है gasoline यूज करिए, और British English use करना है, तो petrol यूज करिएगा, जो कि आप यूज करते हैं, petrol, बिल्कुल क्लियर होगा आपके सामने, use भी मैंने दिया हुआ है, today I am a bit low on gasoline or petrol, यानि कभी भी अगर American English में यूज करना है, तो आप gasoline यूज करिएगा, और अगर British English use करना है, तो क्या यूज करेंगे आप, ठीक, अगले वर्ड की तरफ बढ़ते हैं, ये देखें, अक्सर आप lift में जाते हैं, लेकिन lift को elevator भी कहते हैं, किसने जाना, अगर जाना, तो क्या उनका फर्क जाना, नहीं न, आज जानेंगे आप, कि elevator अगर आप कहते हैं, तो आप American English use करते हैं, और lift अगर आप कहते हैं, तो आप British English use करते हैं, clear रहेगा सभी बच्चों को, elevator, American English, lift, British English, और इनका use भी आपके सामने है, you should take the elevator, or lift to the 10th floor, यानि elevator कहेंगे, तो भी सही है, lift कहेंगे, तो भी सही है, फर्क क्या है, American English का और British English का, ओके, और ये आपका बता रहा है, कि ये आपके 20 words आपको दे बच्चों, जो आपके सामने यहाँ पर आप देख रहें, अर्थात ये वो words हैं बच्चों, जो words आपके समझ में नहीं थे, आप इनको देखे थे, आप इनको जानते भी हैं, बट इनके बीच जो differences थे ना, वो आप नहीं जानते, आज clear हो गया होगा, कि याद कर लिए होंगे या याद कर लेंगे आगे, इनके बीच differences क्या है, अगर आप जानेंगे holiday vacation में क्या फर्क होता है, अच्छा है बच्चों, अगर आप जानेंगे eraser और rubber में क्या फर्क है, अच्छा है, अगर आप जानेंगे luggies और baggies में क्या फर्क है, अच्छा है, अ जो बताओ रबर और रेजर में क्या फरकूता है, आप एक बार पूछ के देखे, हमेशा के लिए इस हार डिस्क में क्या हो जाएगा, इस टूर हो जाएगा, ठीक है बच्चों, हमेशा खुश रहें, इसी तरह में छोड़ी-छोड़ी सेग्मेंट में आपको बड़ी- कारियां देता रहा होगा, अपकले, अल्विदा, बटनाइट, वटनाइट, वटनाइट, थैंक यू बच्चों.